हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका अपने Study 24 Jharkhand YouTube channel में। दोस्तों, मैं आज इस वीडियो में आपसे Jharkhand board class 9 के छात्रों के सेकेंड टर्म एग्जाम 2022 के लिए जारी किए गए सामाजिक विज्ञान के Model Paper set 1 के सभी 19 प्रश्नों का उत्तर लेकर के आया हूं, जिसमें आपका अति लघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है और इसमें से बहुत सारा प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे भी जाएंगे। तो दोस्तों चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और एक एक करके सभी प्रश्नों के उत्तर को देखें। तो इसमें आपका पहला प्रश्न पूछा गया कि जर्मन संसद का क्या नाम था। तो दोस्तों जर्मन संसद का नाम था राइखस्टाग। आपका सही उत्तर हो गया राइखस्टाग। इसका दूसरा प्रश्न है कि वैज्ञानिक वानिकी से क्या अभिप्राय है, यानी कि वैज्ञानिक वानिकी से आप क्या समझते हैं। तो इसका उत्तर होगा कि वैज्ञानिक वानिकी वन विभाग के नियंत्रण में वृक्ष काटने की वह प्रणाली जिसमें प्राकृतिक वनों को काटकर उनके स्थान पर नए पेड़ लगाए जाते हैं, उसे वैज्ञानिक वानिकी कहते हैं। यानी कि जो प्राकृतिक तरीके से जो पेड़ पौधे उग जाते हैं जंगल में, तो उन वनों को सरकार की ओर से काट करके उसके स्थान पर नए पेड़ लगाए जाते हैं वैज्ञानिक तरीके से, तो उसको वैज्ञानिक वानिकी कहते हैं। और दोस्तों आप लोग Jharkhand के जिस किसी भी क्षेत्र से बिलोंग करते हैं तो आप लोग देखते होंगे कि सरकार की ओर से जो आपका नर्सरी लगाया जाता है तो उसमें पेड़ों को पंक्तिबद्ध तरीके से लगाया जाता है, यानी कि वैज्ञानिक तरीके से लगाया जाता है और एक जगह पर एक ही तरह के पेड़ों को लगाया जाता है, यानी कि वहां पर वैज्ञानिक वानिकी की प्रक्रिया को अपनाया जाता है, उसको वैज्ञानिक वानिकी कह सकते हैं। तो ये दूसरे प्रश्न का आपका उत्तर ये था। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ें तो तीसरा प्रश्न है कि निर्धनता के किन्हीं दो मुख्य आयाम को लिखें। तो निर्धनता के दो मुख्य आयाम हैं, शहरी निर्धनता और ग्रामीण निर्धनता। ये आपका बहुत ही आसान प्रश्न था जिसका उत्तर हम लोग देख रहे हैं होगा शहरी निर्धनता और ग्रामीण निर्धनता। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ें तो चौथा प्रश्न है कि सरकार बफर स्टॉक का निर्माण क्यों करती है। दोस्तों ये जो बफर स्टॉक, इसका मतलब होता है कि बहुत बड़े मात्रा में जब खनिज पद, खाने वाले पदार्थ को एकत्रित करके रखा जाता है, जमा करके रखा जाता है, तो उसको बफर स्टॉक कहा जाता है। तो बफर स्टॉक का निर्माण सरकार क्यों करती है, तो इसका उत्तर आपका होगा कि बफर स्टॉक का इस्तेमाल कमी वाले क्षेत्रों में और समाज के गरीब वर्गों में बाजार कीमत से कम कीमत पर अनाज के वितरण के लिए किया जाता है। यानी कि अभी जो हम लोग देख रहे हैं कोटा के माध्यम से गरीब लोगों को अनाज दिया जाता है, चावल है या फिर नमक है इत्यादि, तो वहां पर बफर स्टॉक में चावल वगैरह को रखा जाता है। आगे हम लोग इसमें देखें तो दिया गया कि इस कीमत को निर्गम कीमत भी कहते हैं और यह खराब मौसम में या फिर आपदा काल में अनाज की कमी की समस्या हल करने में भी मदद करता है। यानी कि बफर स्टॉक का निर्माण क्यों किया जाता है, वहां पर जो अनाज होता है उसको बड़े मात्रा में एकत्रित करने के लिए इसका निर्माण किया जाता है, ताकि गरीब हो या फिर कोई समस्या आ जाए अकाल वगैरह, तो उस समय लोग भूखे नहीं मरे, तो उसकी व्यवस्था वहां से अनाजों को दे करके की जा सके।
तो इसका जो सही उत्तर था आपका, ये प्रश्न जो था कि सरकार बफर स्टॉक का निर्माण क्यों करती है, तो इसके ये सभी कारण हैं और इन्हीं कारणों के कारण जो है बफर स्टॉक का निर्माण किया जाता है। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ें तो पांचवा प्रश्न है कि अधिकार से आप क्या समझते हैं। तो दोस्तों अधिकार से जो हम लोग समझते हैं इसका उत्तर हो जाएगा कि अधिकार हमारे सामाजिक जीवन की अनिवार्य आवश्यकताएं हैं जिनके बिना न तो व्यक्ति अपने व्यक्तित्व का विकास कर सकता है और ना ही समाज के लिए उपयोगी कार्य कर सकता है। आगे इसमें कि वस्तुतः अधिकारों के बिना मानव जीवन के अस्तित्व की कल्पना ही नहीं की जा सकती है। यानी कि हम लोग जो यहाँ देख रहे हैं अधिकार से ये अभिप्राय था, अधिकार वह अधिकार है, वह वस्तु है या फिर कहें कि वह चीज है जिसके बिना मानव जीवन की कल्पना नहीं की जा सकती है। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ें तो छठा प्रश्न आपका है कि मतदाता सूची क्या है। दोस्तों वर्तमान समय में Jharkhand में पंचायत चुनाव चल रहा है जिसमें लोग मुखिया, सरपंच, वार्ड वार्ड मेंबर, साथ ही साथ जिला परिषद का चुनाव कर रहे हैं। तो उसमें वही लोग वोट दे सकते हैं जिसका मतदाता सूची में नाम होता है, यानी कि 18 वर्ष से ज्यादा के लोगों का नाम इसमें होता है। तो मतदाता सूची किसे कहते हैं, इसको हम लोग इस तरह से उत्तर दे सकते हैं कि एक मतदाता सूची उन लोगों की सूची है जिन्होंने किसी विशेष क्षेत्राधिकार में विशेष चुनावों के लिए मतदान करने के लिए नामांकन किया है। भारत का चुनाव आयोग एक अस्थायी संवैधानिक निकाय है जो मतदाता सूची तैयार करता है और समय पर संशोधन करता है और सभी योग्य मतदाताओं को पंजीकृत करता है। योग्य मतदाता का मतलब जिसका 18 साल या उससे ज्यादा उम्र हो गया है तो उसको जो है इस सूची में शामिल करता है। दोस्तों आगे हम लोग बढ़ें तो सातवां प्रश्न है कि भारत में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है। तो भारत में उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु पाई जाती है। इसका बाद अगला प्रश्न है कि जर्मनी में नाजीवाद के उदय के क्या कारण थे। दोस्तों ये जो नाजीवाद है, आप फिर कहें कि हिटलर का जो उदय हुआ था जर्मनी में, तो उसके उदय के क्या कारण थे? तो उसके उदय के बहुत सारे कारण थे और इसका उत्तर हम लोग लिख सकते हैं कि जर्मनी में नाजीवाद के उदय का मुख्य कारण जर्मनी की आर्थिक मंदी, वाइमर गणराज्य की असफलता, साम्यवाद का डर, यहूदियों की विरोधी नीति, जर्मनी के संविधान की कमियों और हिटलर का व्यक्तित्व, ये सभी कारण थे जिसमें जर्मनी में नाजीवाद का या फिर कहें कि हिटलर का उदय हुआ। ठीक है, तो हम लोग यहाँ पर जो देखें, यहाँ पर आठवां जो प्रश्न था कि जर्मनी में नाजीवाद के उदय के क्या कारण थे, तो इतने सारे कारण थे नाजीवाद के उदय के।
इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो नौवां प्रश्न है कि बस्तर के लोगों ने अंग्रेजी, अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह क्यों किया, यानी कि अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ बस्तर के लोगों ने विरोध किया था। दोस्तों ये जो बस्तर है ये छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश और मध्य प्रदेश के बॉर्डर का इलाका है और वहां के लोगों ने अंग्रेजों के खिलाफ अठारह सौ उनसठ ईस्वी में विद्रोह किया था। क्यों किया था? इसका उत्तर है कि बस्तर में आदिवासियों ने ब्रिटिश शासन के विरुद्ध अठारह सौ उनसठ में साल के वृक्षों को बचाने के लिए विद्रोह किया था। साल का मतलब होता है सखुआ का पेड़। आप लोग Jharkhand का हैं तो देखे होंगे इस पेड़ को, जिसे कोई विद्रोह के नाम से जाना जाता है, कोई विद्रोह के नाम से जाना जाता है। बस्तर में आदिवासी जनजीवन पूर्णतः वनों एवं उससे मिलने वाले वन उपज पर ही आधारित है। दोस्तों ये जो बस्तर के लोग हैं इनका जीवन का मुख्य आधार जंगल है, यानी कि जंगल से जो वस्तुएं प्राप्त होते हैं उसी को वे लोग खाते हैं, उसी पर जीते हैं और इसीलिए उन लोगों ने अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह किया था। आगे इसमें दिया गया कि वन और आदिवासियों का अटूट गठबंधन हजारों साल पुराना है। ये जो आदिवासी होते हैं इसके लिए जल, जंगल, जंगल जो है और जमीन वही सब कुछ है और वह अंग्रेजी सरकार की ओर से उस पर हमला हो रहा था, उसको छीना जा रहा था, पेड़ों को काटा जा रहा था, इसीलिए बस्तर के लोगों ने अंग्रेजों के विरोध में विद्रोह किया था। तो इसका उत्तर हम लोगों ने देख लिया। इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो दसवां प्रश्न है कि भारत में निर्धनता रेखा का आकलन किस प्रकार किया जाता है। दोस्तों भारत में जो बहुत गरीब होते हैं उसको बीपीएल कहा जाता है और जो कुछ कुछ अच्छा होते हैं उसको एपीएल कहा जाता है। यानी कि गरीबी रेखा से नीचे वाले को बीपीएल कहा जाता है और गरीबी रेखा से ऊपर वाले को एपीएल कहा जाता है। तो यहाँ पर जो निर्धनता रेखा है उसके आकलन का कौन सा तरीका है, किस प्रकार किया जाता है, वो यहाँ पर पूछा गया है। और इसका उत्तर हो जाएगा कि भारत में निर्धनता रेखा का आकलन करने के लिए आय या उपभोग स्तरों पर आधारित एक सामान्य पद्धति का प्रयोग किया जाता है। और भारत में गरीबी रेखा का निर्धारण करते समय जीवन निर्वहन हेतु खाद्य आवश्यकता, कपड़ों, जूतों, ईंधन और प्रकाश, शैक्षिक और चिकित्सा संबंधी आवश्यकताओं को प्रमुख माना जाता है। यानी कि जहां पर ये सभी सुविधाएं उपलब्ध होती है तो वहां पर के लोग जो हैं निर्धनता रेखा से ऊपर होते हैं और जहां पर ये सभी जरूरतें पूरी नहीं होती है तो वो जो है निर्धनता रेखा से नीचे के लोग माने जाते हैं। तो भारत में जो निर्धनता रेखा का आकलन किया जाता है तो उसके लिए इन सभी तरीकों को अपनाया जाता है। दोस्तों इसके बाद हम लोग आगे बढ़ें तो अगला प्रश्न है कि भारतीय खाद्य निगम एफसीआई किसानों से अनाज कैसे खरीदती है। तो इसका उत्तर हो जाएगा कि भारतीय खाद्य निगम एफसीआई अनाज को मूल्य समर्थन प्रदान करती है और गेहूं तथा चावल जैसे अनाज से संबंधित खरीद नीति खुली है और इस नीति के अधीन भारत सरकार द्वारा निर्धारित समय अवधि के भीतर तथा निर्धारित विनिर्दिष्टों के अनुरूप किसानों द्वारा जितना भी अनाज लाया जाता है उसे केंद्रीय पूल के लिए भारतीय खाद्य निगम सहित राज्य सरकार की एजेंसियों द्वारा न्यूनतम समर्थन मूल्य पर खरीद लिया जाता है। तो इस प्रकार खरीद लिया जाता है। आगे इसमें दिया गया कि किसानों को न्यूनतम समर्थन मूल्य की तुलना में बेहतर मूल्य मिलने पर वे अपने उपज को खुले बाजार में अर्थात निजी व्यापारियों को बेचने के लिए स्वतंत्र होते हैं। आगे इसमें दिया गया कि सरकारी एजेंसियों द्वारा खाद्यान्नों की खरीद करने का उद्देश्य यह है, यह सुनिश्चित करना है कि किसानों को उनकी उपज के लिए लाभकारी मूल्य मिले और उन्हें मजबूरी में बिक्री न करनी पड़े। तो दोस्तों इस तरह से भारत को जो भारतीय खाद्य निगम है एफसीआई, वह किसानों से अनाज को खरीदती है। आगे हम लोग बढ़ें तो बारहवां प्रश्न है कि चुनाव को लोकतांत्रिक मानने का विभिन्न आधार क्या है, यानी कि चुनाव जो है वो लोकतांत्रिक है या फिर नहीं, तो इसको कौन से आधार पर हम लोग कह सकते हैं कि वह लोकतांत्रिक है। तो इसका उत्तर हो जाएगा कि चुनाव लोकतंत्र का आधार है, चुनाव के बिना लोकतंत्र की परिकल्पना भी नहीं की जा सकती है और एक तरह से लोकतंत्र और चुनाव को एक दूसरे का पूरक माना जा सकता है, यानी कि जहां लोकतंत्र है वहां चुनाव होगा, जहां चुनाव है वहां लोकतंत्र होगा। आगे इसमें दिया गया कि चुनावों में अपने मतदान की शक्ति का प्रयोग करके एक नागरिक कई बड़े परिवर्तन ला सकता है, यानी कि चुनाव में मतदान करके जो है कोई भी व्यक्ति बहुत बड़ा परिवर्तन ला सकता है और इसी के कारण लोकतंत्र में प्रत्येक व्यक्ति को उन्नति का समान अवसर प्रदान किया जाता है, समान अवसर प्राप्त होता है और लोकतंत्र में चुनाव का बहुत ज़्यादा महत्व है। तो दोस्तों इस तरह से आपका जो बारहवां प्रश्न था कि चुनाव को लोकतांत्रिक मानने का विभिन्न आधार क्या है, तो ये सभी आधार हैं जो हम लोगों ने यहाँ पर देखा। इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो तेरहवां प्रश्न है कि संवैधानिक उपचार का अधिकार से आप क्या समझते हैं। दोस्तों ये जो है ये भारत के नागरिकों का मूल अधिकार है, तो ये जो संवैधानिक उपचार का अधिकार है तो इससे हम लोग क्या समझ सकते हैं। इसका उत्तर होगा कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 32 के तहत संवैधानिक उपचार का अधिकार एक मूल अधिकार है जो प्रदान करता है कि व्यक्तियों को संवैधानिक रूप से संरक्षित अन्य मौलिक अधिकारों के कार्यान्वयन के लिए सर्वोच्च न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर करने का विशेष अधिकार है। आगे की संवैधानिक उपचारों के अधिकार को मौलिक अधिकारों की आत्मा भी कहा जाता है, क्योंकि ये अधिकार दूसरे मौलिक अधिकारों की रक्षा करता है।
आगे इसमें दिया गया कि डॉक्टर आम्बेडकर ने इसे संविधान की आत्मा कहा है। आगे इसमें है कि जिसमें भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों के उचित संरक्षण देने के लिए महत्वपूर्ण कानूनी लेख दिए गए हैं। तो दोस्तों इस तरह से जो तेरहवां प्रश्न था कि संवैधानिक उपचार का अधिकार से आप क्या समझते हैं, तो इसका ये उत्तर था। ठीक है, इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो चौदहवां प्रश्न है कि भारत की जलवायु को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक हैं। भारत की जलवायु को कौन-कौन से कारक प्रभावित करते हैं, तो इसका उत्तर होगा कि भारत की जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक हैं सबसे पहला अक्षांश, ऊंचाई एवं वायु दाब, पवन, समुद्र से दूरी, पश्चिमी विक्षोभ तथा महासागरीय धाराएं। ये पहला पॉइंट आपका हो गया। इसका दूसरा पॉइंट होगा कि भारत की जलवायु में मौसमी परिवर्तनों के अनुसार पवनों की दिशा में बदलाव होता है। पवनें गर्मी में समुद्र से स्थल की ओर तथा सर्दी में स्थल से समुद्र की ओर चलती है। तो दोस्तों इस तरह से आपका जो चौदहवां प्रश्न था कि भारत की जलवायु को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक हैं, तो ये आपका पॉइंट नंबर एक हो गया, पॉइंट नंबर दो, और इस तरह से आपका जो उत्तर है वो तैयार हो गया। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ें तो पंद्रहवां प्रश्न है कि युद्धों से जंगल क्यों प्रभावित होते हैं। ये दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है और इसका उत्तर हो जाएगा कि युद्धों से जंगल इसलिए प्रभावित होते हैं क्योंकि पहला पॉइंट, युद्धों की जरूरतों को पूरा करने के लिए लकड़ी की बहुत आवश्यकता होती है, जिसके कारण वनों को काटा जाता है। ये पहला पॉइंट था। इसका दूसरा पॉइंट है कि विरोधी सैन्य बल सबसे पहले भोजन संसाधन तथा छुपने की जगहों को नष्ट करते हैं। इन दोनों की आपूर्ति में वन काफी सहायक होता है। और जंगलों पर जापानियों के कब्जे से ठीक पहले डचों ने भस्म कर भागो नीति अपनाई थी, जिसके तहत आरा मशीनों तथा सागौन के विशाल लट्ठों के ढेर जला दिए गए, जिससे वे जापानियों के हाथ न लग पाए। तो दोस्तों इस तरह से हम लोगों ने देखा कि युद्धों से जंगल क्यों प्रभावित होते हैं। पहला पॉइंट भी देखा, दूसरा पॉइंट भी देखा। इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो सोलहवां जो आपका दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है वह है कि निर्धनता को दूर करने के लिए सरकार द्वारा शुरू किए गए किन्हीं तीन निर्धनता उन्मूलन कार्यक्रमों का वर्णन कीजिए। यानी कि भारत में जो निर्धन लोग हैं उसके समस्या के समाधान के लिए, निर्धनता को समाप्त करने के लिए भारत सरकार ने जो जो कार्यक्रम लागू किए हैं तो उसमें से तीन निर्धनता उन्मूलन कार्यक्रमों का वर्णन करना है। और इसमें आपका पहला जो आपका कार्यक्रम है वह है महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार अधिनियम 2005, जिसको मनरेगा कहते हैं। और इसका उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्रों में आजीविका सुरक्षित करने के लिए प्रत्येक घर के लिए मजदूरी रोजगार कम से कम।
100 दिनों के लिए उपलब्ध कराना है। यानी कि मनरेगा का पहला उद्देश्य है कि ग्रामीण क्षेत्रों के लोगों को 100 दिनों का रोजगार साल में कम से कम दिया जाए। और इस स्कीम के तहत 4.78 करोड़ परिवार को 220 करोड़ प्रति व्यक्ति रोजगार उपलब्ध कराया गया है। तो ये पहला कार्यक्रम था। इसका दूसरा कार्यक्रम है राष्ट्रीय काम के बदले अनाज कार्यक्रम, और इसे 2004 में देश के अत्यधिक पिछड़े 150 जिलों में लागू किया गया था। यह कार्यक्रम उन समस्त ग्रामीण निर्धनों हेतु है जिन्हें मजदूरी पर रोजगार की आवश्यकता है, ठीक है, और जो अनुकूल शारीरिक काम करने के अभिलाषी हैं, अकुशल शारीरिक काम करने के अभिलाषी हैं, यानी कि जो ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं है, अकुशल शारीरिक परिश्रम करना चाहते हैं, तो उसके लिए राष्ट्रीय काम के बदले अनाज कार्यक्रम है। आगे है कि इसका कार्य कार्यान्वयन शत प्रतिशत केंद्रीय वित्त पोषित कार्यक्रमों के रूप में किया गया है और राज्यों को खाद्यान्न की निःशुल्क उपलब्ध कराया जाता है। राज्यों को खाद्यान्न निःशुल्क उपलब्ध कराया जाता है ताकि ऐसे ऐसे लोग, लोगों को दिया जा सके। दोस्तों आगे हम लोग बढ़ें तो तीसरा जो कार्यक्रम है वह है कि प्रधानमंत्री रोजगार योजना, और इसे उन्नीस सौ तिरानवे में शुरू किया गया था। और इस कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्रों और छोटे शहरों में शिक्षित बेरोजगार युवाओं हेतु रोजगार के अवसर सृजित करना है। तो ये आपका जो है तीसरा, ये आपका जो सोलहवां प्रश्न था कि निर्धनता को दूर करने के लिए सरकार द्वारा शुरू किए गए किन्हीं तीन निर्धनता उन्मूलन कार्यक्रमों का वर्णन करें। तो इसमें आपका पहला पॉइंट था महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार अधिनियम 2005, दूसरा था राष्ट्रीय काम के बदले अनाज कार्यक्रम, और तीसरा प्रधानमंत्री रोजगार योजना। तो इस तरह से जो आपका ये प्रश्न था इसका उत्तर कंप्लीट हो गया। इसका सत्रहवां प्रश्न है कि भारत में चुनाव आयोग की भूमिका का वर्णन करें, यानी कि जो चुनाव आयोग है तो उसका भारत में क्या भूमिका है। तो इसका उत्तर इस तरह से हम लोग लिखेंगे कि भारत में चुनाव आयोग की भूमिका निम्नलिखित है। पहली भूमिका, पहला जो पॉइंट है वह है कि चुनाव आयोग चुनाव की अधिसूचना जारी करने से लेकर चुनाव परिणामों की घोषणा तक पूरी चुनाव प्रक्रिया के संचालन में प्रत्येक पहलू पर निर्णय लेता है। यानी कि चुनाव जो कराता है चुनाव आयोग, तो उसमें चुनाव के तिथि के घोषणा से लेकर के चुनाव संपन्न कराने तक हर पहलू पर निर्णय लेता है। इसका अगला पॉइंट है कि यह आदर्श चुनाव संहिता लागू करता है तथा इसका उल्लंघन करने वाले उम्मीदवारों और पार्टियों को सजा देता है। ठीक है दोस्तों, ये जो आदर्श चुनाव संहिता है इसके तहत जो है बहुत सारे पॉइंट है जिसमें कि उम्मीदवार पैसा नहीं बांट सकता है, गलत तरीका नहीं अपना सकता है। ठीक है, इसका हम लोग आगे बढ़ें तो अगला पॉइंट है कि चुनाव के समय चुनाव आयोग सरकार को दिशा निर्देश मानने का आदेश दे सकता है और इसमें सरकार द्वारा चुनाव जीतने हेतु चुनाव में सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग रोकना या अधिकारियों को तबादला करना भी सम्मिलित है। यानी कि चुनाव आयोग पूरी तरह से स्वतंत्र होता है कि चुनाव किस ढंग से कराना है, किस पदाधिकारी को कहाँ रखना है और कहाँ भेजना है। दोस्तों आगे हम लोग बढ़ें तो अगला पॉइंट है कि चुनाव ड्यूटी पर नियुक्त अधिकारी सरकार के नियंत्रण में न होकर चुनाव आयोग के अधीन कार्य करते हैं। यानी कि चुनाव के समय में जितने भी सरकारी आदमी होते हैं, चाहे टीचर हो या फिर इंजीनियर हो या फिर बैंक का अधिकारी हो या फिर कोई भी हो, जनसेवक वगैरह जितना भी, तो सभी जो है चुनाव आयोग के निर्देशानुसार काम करते हैं, न कि वर्तमान में जो सरकारें होती है उसके अनुसार। तो ये हम लोगों ने देखा। इस तरह से आपका जो प्रश्न था कि भारत में चुनाव आयोग की भूमिका का वर्णन करें, तो इस तरह से भारत में चुनाव आयोग की इतनी भूमिकाएं हैं। दोस्तों आगे हम लोग बढ़ें तो अठारहवां प्रश्न है कि भारत में वर्षा ऋतु की विशेषताओं का वर्णन करें। भारत में वर्षा ऋतु की विशेषताएं क्या-क्या है? तो इसमें पहला पॉइंट है कि भारत में वर्षा ऋतु जून के प्रारंभ से लेकर सितंबर के अंत तक माना जाता है। कब से कब तक माना जाता है? जून के प्रारंभ से लेकर के सितंबर के अंत तक। और इस समय सूर्य कर्क रेखा पर चमकता है एवं वायुमंडल की अवस्थाओं में बड़ा परिवर्तन होता है। उत्तर पश्चिम भाग में निम्न वायु दाब के कारण हिंद महासागर से बहने वाली पवनें यहाँ आने का प्रयास करने लगती है एवं धीरे धीरे मानसून पूरे भारत में फैलने लगता है। दक्षिण पश्चिमी मानसून पवनें दक्षिण प्रायद्वीप की स्थिति के, के कारण दो शाखाओं में विभक्त हो जाती है और इसमें एक बंगाल की खाड़ी, दूसरी अरब सागर की शाखा के नाम से भारत में प्रवेश करती है। तो ये आपका पहला पॉइंट था। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ें तो अगला पॉइंट है कि अरब सागर का भारत में अधिक विस्तार होता है तथा बंगाल की खाड़ी की शाखा का सीमित बह, बह ही भारत में प्रवेश करता है। शेष भाग म्यांमार, थाईलैंड, मलेशिया की तरफ थल चला जाता है और मानसून का चलना दो से चार महीनों तक रहता है और लौटते समय या फिर धीरे धीरे चलता है। आगे इसमें दिया गया कि सामान्यतः उत्तर पश्चिमी भारत में अक्टूबर के प्रारंभ में तथा शेष भारत नवंबर के अंत तक लौटता है। आगे इसमें दिया गया कि अरब सागरीय शाखा सीधी पश्चिमी घाट को, को पार करते समय दक्षिण के पठार के पूर्व की ओर उतरने पर यह पूरा पुनः गर्म हो, होने लगती है। अतः पठार के भीतरी भागों से में कम वर्षा होती है और इसी वृष्टि छाया का प्रदेश कहते हैं। ठीक है, और इसके कारण दक्षिण के इला इलायची की पहाड़ियों पर वर्षा बहुत कम हो जाती है और तमिलनाडु में अक्टूबर से दिसंबर के मध्य तक बहुत अधिक वर्षा होती है। तो दोस्तों इस तरह से दूसरा पॉइंट था। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ें तो जो तीसरा पॉइंट है कि बंगाल की खाड़ी का मानसून अत्यंत वेग से वर्षा करता है और इस मानसून की एक शाखा खासी पहाड़ियों से टकराती है, जहां इसे 1500 मीटर की ऊंचाई तक उठाना पड़ता है। अतः यहाँ स्थित चेरापूंजी मासिनराम के निकट भारी वर्षा होती है। आगे की उन्नीस सौ अंठावन में मासिनराम में तेरह सौ बानवे सेंटीमीटर वर्षा हुई थी और इस मानसून की विशेषता यह है कि पश्चिम पश्चिम की ओर बढ़ने पर यह शुष्क होता जाता है एवं वर्षा भी कम होती है। दोस्तों ये जो मासिनराम है ये भारत का वह स्थान है जहां पर सबसे ज्यादा वर्षा होती है। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ें तो उन्नीसवां प्रश्न आपका मानचित्र से संबंधित है, जिसमें पूछा गया कि भारत के मानचित्र पर 100 सेंटीमीटर से 200 सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्रों को छायांकित करें, यानी कि दर्शाना है। और दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं ये जो मानचित्र दिया गया है आपका जो ब्लैक एंड व्हाइट मानचित्र रहेगा, आप लोगों को समझाने के लिए कलरफुल मानचित्र को मैंने यहाँ पर लगाया है। तो यहाँ पर जो आप लोग देख रहे हैं यहाँ जो इतना कुछ यहाँ से यहाँ तक है, तो ये जो इलाका है आपका यहाँ पर 100 से लेकर के 200 सेंटीमीटर तक वर्षा होती है, यानी कि आप लोगों को इसी तरह से दर्शा देना है, ठीक है, बाकी क्षेत्रों को कुछ नहीं करना है। तो इस तरह से हम लोगों ने मानचित्र से संबंधित प्रश्न को भी हल कर लिया। तो दोस्तों इस तरह से आज आपसे Jharkhand बोर्ड के class 9 के छात्रों के लिए ये Social Science के सभी 19 प्रश्नों का उत्तर था सेट 1 का। और ठीक इसी तरह से आपका सेट 2 है, 3 है, या फिर आपका हिंदी इंग्लिश मैथ है, इंग्लिश साथ ही साथ साइंस है या संस्कृत है, तो उसके मॉडल प्रश्न पत्र के उत्तर को भी इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप सभी छात्रों को प्रोवाइड करवाऊंगा। इसीलिए आप सभी छात्र इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके इसके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रख लीजिए। और दोस्तों यह वीडियो आपके लिए थोड़ा सा भी हेल्पफुल और इन्फॉर्मेटिव रहा होगा तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, थैंक यू।